नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे चैनल UNIQUE CREATOR में। तो दोस्तों, नॉलेज की भूख को तो हम मरने नहीं देंगे और हर दिन कुछ नया सीखते ही रहेंगे। जी हाँ दोस्तों, तो आज जिस टॉपिक के ऊपर हम बात करने वाले हैं वो है कि उपकरणों पर जो stars लगे होते हैं उनका क्या मतलब होता है, इसकी ज़रूरत क्यों पड़ी और इसे लागू कब किया गया, जो कि दोस्तों एक बहुत इंपॉर्टेंट बात है और ये हर किसी को पता होनी चाहिए। तो दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि जब कभी भी ऐसा ज्ञान शेयर किया जाए तो आपको उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। सो आइए दोस्तों शुरू करते हैं। अब देखिए दोस्तों, जब कभी हम कोई नया उपकरण खरीदते हैं, चाहे वो refrigerator हो या चाहे वो AC हो, हम सबसे पहले यही देखते हैं कि उसकी कीमत क्या है, यार वो हमें कितना महंगा या कितना सस्ता पड़ रहा है। साथ ही साथ हम दोस्तों उसकी सुविधाएं भी देखते हैं कि वो हमें कितना बेनिफिट देगा, और इसके बावजूद यहाँ तक कि हम ये भी देखते हैं कि उसका डिज़ाइन कैसा है, वो देखने में कैसा है, उसकी लुक कैसी है। हालांकि सबसे ज़रूरी चीज़ जो है वो उसका रेट ही देखा जाता है। लेकिन दोस्तों अक्सर हम इन सब चीज़ों को देखने के साथ साथ हम एक चीज़ भूल जाते हैं जो कि हम ध्यान नहीं देते कि जब हम उसे यूज़ करेंगे तो उसका कॉस्ट कितनी आएगी, मतलब उसका जो इलेक्ट्रिसिटी का बिल है वो कितना आएगा। अब दोस्तों क्योंकि आम जनता को ये समझाना काफ़ी मुश्किल था और वहीं कि वो जो कि वो वही चीज़ें खरीदें जो कि कम बिजली का इस्तेमाल करें, साथ ही ये भी मुश्किल था कि लोगों को ये बताया कैसे जाए। तो दोस्तों इसलिए गवर्नमेंट ने क्या किया कि 1 मार्च 2002 को एक संगठन का गठन किया जिसे कहा गया BEE, यानी कि ब्यूरो ऑफ एनर्जी एफिशिएंसी। अब दोस्तों ये BEE क्या करता है, गवर्नमेंट, इंडस्ट्रीज और मैन्युफैक्चरर्स और कस्टमर, इन सब के बीच में एक समन्वय बिठाता है, एक तालमेल बिठाता है और हर इंडस्ट्री को एक गाइडलाइन देता है कि किस बेस पर किसी भी उपकरण की rating दी जाएगी। और दोस्तों ये रेटिंग्स कैसे दी जाती है, देखिए ये rating दी जाती है EER के बेस पे। EER का मतलब है एनर्जी एफिशिएंसी रेशो। अगर मैं इसको आप साधारण भाषा में समझाने की कोशिश करूं तो इसका मतलब है दोस्तों कि कोई भी उपकरण, चाहे वो AC है या refrigerator है, वो आप कितनी बिजली ले रहा है और उस बिजली को लेने के मुकाबले में वो कितनी कूलिंग या कितनी ठंडक दे रहा है। तो दोस्तों मतलब जितनी मिनिमम वैल्यू होगी इसका मतलब होगा कि वो कम से कम बिजली को देके आपको कूलिंग दे रहा है। तो मैक्सिमम ER की वैल्यू इससे अपोजिट हो जाएगी दोस्तों। अब दोस्तों इंडिया में इसे ISEER कहा जाता है, यानी कि इंडिया में इसे कहा जाता है Indian seasonal energy efficiency ratio. अब दोस्तों प्रश्न ये उठता है कि इंडिया में इसे ISEER क्यों कहा जाता है। तो दोस्तों बहुत ही सिंपल है। देखिए हम जो इंडिया में चीज़ें यूज़ करते हैं वो सीज़न बेस पे यूज़ की जाती हैं, यानी कि अगर AC की बात करें तो हम बारह महीने, बारह मंथ या बारह महीने AC को यूज़ नहीं करते हैं। यहाँ पे AC इंडिया में सिर्फ गर्मी के सीज़न में ही यूज़ किया जाता है। तो दोस्तों इसलिए जो इंडिया में उपकरणों की rating दी जाती है वो ISEER के बेस पे दी जाती है, यानी कि Indian seasonal energy efficiency ratio उसे कहा जाता है। अब दोस्तों रेटिंग्स का मतलब ये है, देखिए कि मतलब जितनी ज़्यादा उपकरण की किसी की रेटिंग होगी, यानी कि अगर किसी की 5 Star Rating है, 4 Star Rating है, तो इसमें 5 Star Rating जो होगी वो सबसे ज़्यादा होगी। यानी कि 5 Star Rating का मतलब हो गया कि ये बहुत ज़्यादा एफिशिएंट है, जिसको अगर हम हिंदी में कहें तो मतलब ये मिनिमम बिजली को लेके हमें मैक्सिमम कूलिंग देगा, यानी कि बिजली हमारी कम कंज्यूम होगी और हमें इससे फ़ायदा ज़्यादा होगा। इसलिए दोस्तों कहा जाता है कि 5 Star Rating वाला है या ये 3 Star Rating वाला है या ये उपकरण जो है वो 4 Star Rating वाला है। अब दोस्तों बात करेंगे एक बहुत अहम चीज़ की जो सभी को जानना ज़रूरी है, वो ये है दोस्तों कि 2010 से गवर्नमेंट ने ये कंपलसरी कर दिया था कि जो भी refrigerator या AC बनाए जाएंगे उन पे Star Rating का होना ज़रूरी है। यानी कि अगर आप एक, अ, AC या refrigerator के निर्माता हैं तो आप तब तक अपने AC या refrigerator को मार्केट में नहीं बेच सकते जब तक आपने उस पर स्टार रेटिंग्स नहीं दी है। तो अगर आप स्टार रेटिंग्स नहीं दोगे तो आप अपने उपकरण को मार्केट में नहीं बेच सकते। सो उम्मीद करता हूं दोस्तों कि आज की आपको वीडियो अच्छी लगी होगी, और अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ यार इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, क्योंकि सभी को ये जानना बहुत ज़रूरी है। साथ ही साथ दोस्तों हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपको ये वीडियो कैसी लगी। सो दोस्तों thank you so much, keep supporting unique creator.